नबश्कार में अप्रिया धराधरती इस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते देश प्रदेश की अब तक इप्रमुख खबरों को भारती जुंता पार्टी भाजपा की राष्ट्रे कारिकारनी की बैठक में श्वाबिल हो ले हाँ पहुचे नेताओं पर तंचकस्ते वे तिलंगाना राष्ट्रे समीती के कारिवाह का ध्यक्ष और मंत्री केटी रामार राव ने उनसे यहां ठहरने के दौरान विश्व प् प्रतियाश्री यश्वंत सिन्हा भी हैदराबाद के बेगम पेट एरपोर्ट पहुचे हैं मोदी के स्वागत के लिए राज्युकास सिर्फ एक मंत्री जाएगा और वहीं सिन्हा को लेने के लिए CM KCR समेत पूरा मंत्री बंडल पहुचने वाला था यश्वंत सिन्हा पी करोरों की संपत्यों को सीज किया गया है वहीं पूरे मामले में दर्जकुल 80 मुकदमों में 62 में चार्ज शीर दाखिल की गई है वहीं 30 आरोपियों के शस्त्र लाइसेंस नरस्त किये गये हैं मामले में अब तक 66 आरोपियों को ग्रफतार कर जेल भीजा जा चुका है जिसम अभी 54 आरोपी जेल में बंद है उदैपूर में कनहिया लाल की निर्मम हतिया का मामला सियासी रंगलिता जा रहा है कॉंग्रस ने शरीवार को मोधी सरकार पर आरोप लगाया कि मुख्य साज़ शकरता रियाज अटारी के भगवा पार्टी के साथ संबन्ध थे उदैपू की कुलमामलों की संख्या चार करूर चौतस ताग चीयासी अजार तीन सो अच्छबश हो गई है वहीं उपचाराधीन मरीजों की संख्या बढ़कर एक लाख नौ हजार 568 पर पहुँच गई है केंद्रे सास्वंत वाले के श्रेनिवार सुपे 8 बजे तक अध्यतन आकडो इस आपदा के बाद लोगों में भय है पुष्छे महीने भी इरान में भुकंप के जटके महसूस किये गये थे गूगल अनुबाद के माध्यम से दुनिया के 130 से अधिक भाषाओं का अनुबाद किया जा सकता है लेकिन दुर्भागे से 5000 साल पुरानी कश्मीर भाषा को अभी तक गूगल अनुबाद में शामिल नहीं किया गया कश्मीरी भाषा भारत पाक उप महद्वीप की महत्वपून भाषाओं में से एक है तिहासिक रूप से कश्मीरी अंग्रेजी जितनी पुरानी भाषा है लेकिन आधुनिक समय में जुस तरह से अंग्रेजी और अन्य भाशाओं का विकास हुआ है उसमें कश्मीरी भाशा की उपेक्षा की गई है केंद्रे स्वास्त मंत्री मंसुख मंडाविया ने शुक्रबार को राश्ट्रे चिकित्सक दिवस पर कहाई हर साल एक जुलाई को ये दिवस मनाना उनकी बड़ी भूमिका की मानेता देने का ही एक प्रयास है उटिसा के बालेश्वर में रथियात्रा के दौरान बिज्री के तार के संपर्ख में रथ की आ जाने पर करेंट लगने से उसे खीच रहे लोगों में अठाइस वर्षी एक व्यक्ति की जान चले गई है जिब की साथ अन्य घायल हो गया पुलिस ने बताया कि ये हाथा बसता थाना वशेद्र के गुड़ी खाल गाउं में तब हुआ जब लोग ये रथियात्रा निकाल रहे थे सेंक्ति विपक्ष के रास्टपति उमिद्वार येश्वांत सिना राज़ानी राइपूर पहुंचे इस दौरान नों ने कहा कि आज मैं आपके बीच में हूँ छतिसगर में मेरा विशेश संबंद है वो संबंद ये है कि 60 सार पहले मैं यहां भिलाई आया था यहां मेरी शादी हुई थी इसलिए मैं बरावर विशेश लगा। शतिसगर से मैं हजूस करता हूँ यहां बहुत आनन्द आता है। युधिचर राय और भाजपा का अग्रा निशाना तिलंगाना है दो जिलाई से लंब्य अंदराल की बाद हैदराबाद में अपनी दो दिवसी रास्ट्रे कारिकारनी की बैठा कायो जित करने का भाजपा के दिरने को चंदर शेकर राय और के निद्रुतमाली टी आर एस क खिलाफ तिलंगानम एक लड़ाई की घोशना है हाला के 58 वर्षिय शिंदे के असलिक चुनाती शक्तिशाले सायोगी के साथ सरकार चुलाना होगी जिसके विदान सभाग के फर्ष से लेकर प्रमुक विभागों पर नियंतरन रखने की संभावना है नियंतरन डेखा पर सिथ बीसेफ की फॉवर्ड लोकेशन वाली पोस्ट पर जवानों को ठंड से बचाने के लिए पहली बार हर मौसम के लिए कारगर ओल वेदर कंटेनर लगाये जा रहे है पाकस्तान की तरह से किसी भी समय गोली बारी की आशंका कुध्यान में रखते वे ये कंटेनर लगाये जा रहे है अठारा साल बाद हैदराबाद में दो और तीन जुलाई को राश्ट्रे कारिकालनी की बैठर करने जा रही भाजपा का बनया मिशन ते लंगाना तो है ही लेकिन यहां से वो समुचे दक्षन भारत को नया राजनेतिक संदेश देगी महराश्ट्र में हाली में हुए बड़े राजनेतिक बदलाव का असर भी कारेकालनी में दिखेगा इससे पार्टी अपनी विचारधारा और सब को साथ लेकर चलने का वाहन भी नेसीरे से करती देखीगी राज़ानी दिली में जल्दी ओटो रिक्षा और टाकसी से सफर करना महगा हो सकता है दिली में तीपाहिया वाहन के लिए प्रती किलॉमीटर पर किराई में डेड़ रुपे और टाक्सियों के लिए बेस फेयर में 15 रुपे की व्रधी के प्रस्ताव के साथ ही ओटरिक्षा और टाक्सि का भाड़ा शिक्र बढ़ने जा रहा है दिली नगर निगम ने सिंगल यूस प्लास्टिक पर प्रतिबंध लागों होने के बीच शुक्रवार को करीब 700 किलोग्राम प्लास्टिक उतपाद जब्त करने के साथ ही 350 से अधिक लोगों के चालान काटे का अधिकारिक बायान के मताबिक दिली नगर निगम SUP अधिक बारिश होने की संभावना है भारत मौसम विग्यान विभाग में शुक्रवार को ये जानकारी दी जुलाई के दोरान पुर्वी पुर्वोत्तर भारत के अधिकान 600 और पुर्व मध्य भारत से 60 छेत्रों और पश्रिम दक्षिन प्रायद्वीप भारत के कुछ हिस नए G11 Plus को विश्विस्तर पर लॉंच कर दिया है ये एक बजट फ्रेंडी स्मार्टफोन होने वाला है बजट में होने के बावजुद इस स्मार्टफोन में कई जबरदस फीचर मिल जाते हैं और इनी फीचर्स की बदोलत अब अपने रेंज में एक जबरदस चॉइस बन नाशनल टेस्टिंग एजनसी एंटीय संग्ति प्रवेश परिक्षा मुख्य दो हजार बाइस सत्र दो के लिए आवेदन करने का एक और मौका दिया गया है चुकमिद्वार जेए में सत्र दो परिक्षा के लिए आधिकारिक जेए वेबसाइट जेएमें.nta.nic.in से जाकर परिक्षा मंगार के बीरभूम जिले में भारी मात्रा में विस्पोटक मिलने से लोगों में हड़कंप मजा हुआ है गुरवार को स्पेशल टास्ट पोर्स ने बीरभूम के महमद बाजार अलाके में गाड़ी समेत 81,000 डेटोनेटर जब्त किया है जितनी बड़ी मात्रा म आपके लिए खास पैकेज लेकर आया है इसमें आपको श्रीनगर, सोनमर, गुलमर्ग और पहल गाम घुमने का मौका मिलने वाला है Microsoft Company के सैसन सापक और अधियक्ष बिल गेट्स ने 48 साल पुराना अपना resume सोचल नेटवर्किंग साइट लिंक्टिन पर शेयर किया है resume को share करते समय बिल गेट्स ने लिखा है कि चाहे आप हाली मिसना तक हो या फिर college dropout मुझे यकीन है कि आपका resume 48 साल पहले की तुलना में बहुत बहतर देखता है England के खिलाब खेले जा रहा है Asbeston Test से पहले दिन टीम इंडिया साथ विकेट के नुकसान पर 330 रन बना कर मजबूत स्थिती में नज़र आ रही है Comedian कपिल शर्मा ने अपने इंस्टा-काउंट पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें कपिल को फराटेदार इंग्लिश बोलते वे देखा जा सकता है वीडियो में कपिल कहते हैं भाई हम यहां घूमने आये थे आज क्यानेडा रहे है तो हमने सोचा कि ओपन जीप में हम बाहर जाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ कि यहां क्या हो रहा है बारिश हो रही है और मेरी जिप अभी कुचल दी जाती उदैपुर में टेलर कनेयालाल की हतिया के बाद सभी पार्टियों के बीच आरोप रत्यारोप की राजनेती शुरू हो गई है हाली में भाजपाने कॉंग्रेस सरकार पर त्रुष्टी करन कारोप लगाया है जिस पर पलट वार करते वे कॉंग्रेस प्रवक्ता पवन खेडा ने आज दिली में एक प्रेस कॉंफरेंस किया, इस कॉंफरेंस में कॉंग्रेस से प्रवक्ता पवन खेरा ने भाजपा पर जम करने शाना साधा है दिली से जबल पुर ज़ा रहे, स्पाइस जेट के विमान की इमर्जेंसी लांडिंग कराई गई है बताए गया है कि जब विमान ने उरान भरी तो फिर कुछ ही देर बाद विमान के अंदर काला धुआ दिखाई देने लगा धुआ देखने के बाद सभी पैसंजर पैनिक में आ गए और पाइलट ने वापस मुर कर दिली में लैंड करने का फैसला किया अभी यातरी सुरक्षित बताए जा रहे हैं देश प्रिदेश की तबाम बड़े खबरों से अबडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बला आइक ओन दबाना ना भूले धन्यवाद